तो कहीं जैसे कि आप लोग ने लास्ट एपिसोड के एंड में देखा था, यहाँ पर जीचवान और चेल्सा एक बुढ़े टीचर की स्पेस में होते हैं, एक भूल भुलैया टाइप का इलाका होता है। जीचवान सोच रहा होता है ये एक स्पेशल स्पेस है जहाँ पर एबिलिटी का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, ये तो बिल्कुल चीटिंग की तरह है। और वो एकदम चलते चलते रुक जाता है। चेसला कहते हैं क्या हो गया, आखिर तुम रुक क्यों गए? वो बोलता है चेसला ज़रा यहाँ देखो, ये बॉक्स फिर कैसे अपेयर हो गया। और फिर यहाँ पर अपन लोगों को आधे घंटे पहले का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर इन लोगों को एक बोर्ड मिला हुआ था जिसमें उस बूढ़े आदमी ने कहा था बच्चों मैं भूल भुलैया के बिल्कुल बीचों बीच तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ और ये मैस सरप्राइज बॉक्स के साथ भरी हुई है। तो वो उस बॉक्स को देख रहे होते हैं। चेसला कहते हैं कितना ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग है। जीचवान कह रहा होता है चलो आगे चलते हैं, शायद उनको इस बॉक्स में कुछ नहीं मिला होता। वो लोग आगे चलते हुए जा रहे होते हैं, थोड़ा टाइम गुजर जाता है, तभी चेसला को एक और बक्सा नज़र आता है। वो बोलती है क्या ये उन सरप्राइज बॉक्सेस में से एक हो सकता है जिसका एंट्रेंस के साइन के ऊपर मेंशन किया गया था। वो पास जाते हैं तो उसके ऊपर उसी बूढ़े आदमी की एक तस्वीर लगी होती है और उस पर लिखा होता है इसको ओपन करना मत भूलना। चेल्सा कहती है ये तो बिल्कुल ऑर्डिनरी लग रहा है। तभी जिशवान कहता है चेल्सा ज़रा रुको। वो बोलती है क्या हुआ, क्या तुम्हें डर लग रहा है? जिशवान कहता है क्या हुआ अगर ये एक ट्रैप हो? और वो बोलती है तो क्या हो गया अगर ये ट्रैप है, अगर आप लोग इतनी सावधानी से आगे बढ़ेंगे तो यहाँ से कब बाहर निकलेंगे। हाँ, और वो उस बक्से को खोल देती है और उसके अंदर उसको एक कार्ड नज़र आता है। और फिर यहाँ पर अचानक से एक स्मोक आ जाता है चेल्सा के चेहरे के ऊपर। जिशवान कह रहा होता है चेल्सा कि तुम ठीक हो? वो कह रही होती है मेरी आइस अब मेरे को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। उसके सामने एक छोटा सा जोकर बैठा हुआ रहता है जो कि हंसना शुरू कर देता है। हाय, हम बॉक्स ओपनिंग स्प्रेड्स हैं और डीफअप वाला बॉक्स खोलने के लिए बधाई हो। दूसरा कहता है इस मैच के अंदर ट्वेंटी हिडन बॉक्सेस है और उनमें से फिफ्टीन तो डीफअप वाले बॉक्सेस हैं, और अगर तुम लोगों ने पहले दस डीफअप वाले कार्ड इकट्ठे कर लिए तो फिर तुम लोग हमेशा हमेशा के लिए हमारे साथ यहीं पर रह जाओगे। लेकिन अगर तुम सिर्फ उन बॉक्सेस को ढूंढते हो जिनके अंदर तुम्हें चाबी मिलती है तो फिर तुम इस मैच को क्लियर करके अपन हम दोनों को यहीं अकेला छोड़ के निकल जाओगे। और फिर वो दोनों जोकर वहाँ से चलाते हुए भाग जाते हैं। चेल्सा कहती है जीशुआन अब अपन को क्या करना चाहिए? जीशुआन कह रहा होता है चलो आप लोग बॉक्सेस खोलेंगे लेकिन तुम जाओगी और तुम खोलोगी। चेल्सा कहती है आखिर इससे क्या मतलब, क्या तुम इस एम्पायर को कमज़ोर करना चाहते हो? वो कह रहा होता है मेरा मतलब अपन लोगों को नहीं पता क्या आगे कौन से खतरे आने वाले हैं। अब जबकि तुम पहले से हिट हो चुकी हो तो कम से कम हमें ये मेक श्योर करना चाहिए कि हमें से एक अपनी पूरी स्ट्रेंथ के साथ लड़ने के लिए तैयार है। अपन के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा आउटकम यही होगा कि आप लोग चाबी वाला बक्सा खोले, लेकिन अगर ऐसा नहीं हो पाता है, एक पर्सन ज़्यादा बफ वाले बक्से खोल देता है तो दूसरा पर्सन तो बिल्कुल सही रहेगा जिसने एक भी बक्सा नहीं खोला है, तो फिर वो आगे के बक्से खोल पाएगा। इस तरह से जो रिस्क है वो थोड़ा कम हो जाएगा और अब लोगों को अपने अपने रोल अच्छे से अदा करने होंगे इसके लिए। उसके बाद सुनने के बाद चेल्सा मान जाती है, लेकिन वो उसको अपने साथ एक चैन से बांध देती है और कह रहा होता है चाहे जो भी हो जाए तुमको मेरी सेफ्टी को इंश्योर करना होगा। जीचवान कहता है तुम एकदम निश्चित हो जाओ। और फिर ये लोग आगे बढ़ना शुरू करते हैं। चेसला डब्बे पे डब्बा खोलती है लेकिन उसको हर बार डीफअप मिल रहा होता है और ये ले लेके वो एकदम इरिटेट हो जाती है। कहती है डैम it, वो घिनौना इंसान, उसकी हिम्मत कैसे हो रही है मेरे साथ इस तरह से खिलवाड़ करने की। और यहाँ पर मौजूद हर बक्से में बस डीफअप ही है, वो इंसान अपन लोगों को यहाँ से बिल्कुल भी बाहर निकलने नहीं देना चाहता है। जीचवान कहता है चेल्सा ने ऑलरेडी नो डीफअप वाले बक्से खोल दिए हैं, इसलिए हमें उसको और बक्सा ओपन नहीं करने दे सकता। तो इस बार वो आगे बढ़ता है और एक बक्सा खोलता है उसको बक्से के अंदर एक चाकू और एक लेटर मिलता है। वो उस लेटर को देखता है और उसमें लिखा हुआ रहता है आत्माओं के इस भूल भुलैया के अंदर जहाँ पर एबिलिटीज और कॉन्ट्रैक्ट फेल हो जाते हैं, अगर तुम्हारा डीमन चाहे तो तुमको किसी भी पल मार सकता है, इसलिए ये खंजर तुमको सुरक्षित रखेगा। और वो उस डेगर को उठा लेता है और कुछ भी नहीं बोलता। चेल्सा कहती है आगे तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे, जिचुआन आकर तुमको क्या मिला है? वो कहता है एक डेगर। चेल्सा कहती है क्या एक डेगर अब तो बस बहुत हो गया, वो तो हमारे साथ बस खेले जा रहा है, जो भी हो। चलो आगे बढ़ते हैं, दूसरे बक्सों को खोलकर चाबियों को ढूंढकर यहाँ से निकलते हैं। और फिर थोड़ी देर बाद इनको एक और बक्सा नजर आता है। जिचुआन जाकर उस बक्से को खोलता है। उस बक्से के अंदर कुछ कपड़े होते हैं और साथ ही चाबी भी होती है एक लेटर के साथ। उस लेटर में लिखा हुआ रहता है चाबी मिलने पर बधाई हो, ये फॉग क्लॉक है, इसे उठाना मत भूलना, ये तुमको फॉग में फ्रीली घूमने में हेल्प करेगा और जो लोग तुमको पीछे खींचते हैं उन्हें छोड़ दो। याद रखो यहाँ पर बस एक ही विनर है। चाबी लो और उस चौके को पहन लो और अपने साथी को बिल्कुल भी मत बताना इस बारे में, और फिर तुम अल्टीमेट विनर हो गए। चेल्सा कहती है जिचुआन आखिर उस बक्से में है क्या, क्या यह कोई डिफाफ है जो तुमको बोलने से रोक रहा है? जिचुआन कहता है चाबी, अपन को चाबी मिल गई। वो कहती है क्या इतनी जल्दी, तो फिर चलो जल्दी से इस घटिया जगह से बाहर निकलते हैं। कि तभी यहाँ पर वो दोनों जोकर फिर से आ जाते हैं और उस, और हंसते हुए कहते हैं बधाई हो, तुमने चाबी ढूंढ ली और सक्सेसफुली मैं इसको क्लियर कर लिया है। और अब आप लोग नेक्स्ट ट्रूथ और डेयर का गेम खेलेंगे। और वो बूढ़ा आदमी कहीं पर बैठा हुआ ये सब कुछ देख रहा होता है और कह रहा होता है तो शो फाइनली स्टार्ट हो रहा है। वो जोकर कार्ड्स लेके बैठ जाता है और कह रहा होता है कार्ड्स निकालो और फिर तुमसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, अगर तुमने अपने क्वेश्चन का एकदम सही आंसर दिया तो फिर मैं तुम्हारे बफ को डी बफ को रिमूव कर दूंगा, लेकिन अगर तुमने झूठ बोला तो फिर कुछ और भी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। चेसला कार्ड लेते हुए कहती है क्या शर्म की बात है, मैं अपने बारे में कुछ भी नहीं छुपा रही हूँ, जल्दी से क्वेश्चन पूछो और मेरे विजन को रिस्टोर करो। वो कहता है ठीक है, तो मुझे बताओ क्या तुमको जीचवान की बॉडी चाहिए? चेसला कहती है मैं पहले ऐसा करना चाहती थी लेकिन अब वो मेरा किन है, यानी कि वो मेरी फैमिली है, तो नेचुरली मैं उसको प्रोटेक्ट करूँगी। वो जोकर कहता है how touching. चेसला कहती है बकवास को बंद करो और जल्दी से मेरे डीबफ को रिमूव करो। वो कहता है इतने इम्पेशेंस मत बनो, अभी तुम्हारे पार्टनर ने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया है। जिचुआन कहता है मैं समझ गया, चलो इस कार्ड गेम को जल्दी से फिनिश करते हैं। और फिर वो भी आगे बढ़कर एक कार्ड निकाल लेता है। वो जोकर बोलता है भूल भुलैया में एंटर करने के बाद क्या तुमने अपने पार्टनर से झूठ बोला? जिचुआन कहता है प्रिंसिपल ऑफ कन्वर्जेशन के हिसाब से मैंने कोई भी झूठ नहीं बोला है। वो जोकर कहता है क्या प्रिंसिपल ऑफ कन्वर्जेशन? चेसला भी पूछ रही होती है आखिर ये क्या है, क्या तुम इंसानों का कोई कानून है? जिचुआन कहता है चलो मैं तुमको एक सिंपल सा एग्जाम्पल देता हूँ, अगर मेरे पास सात कैंडीज है और चेसला मुझसे पूछते हैं कि मेरे पास कितने कैंडीज है, और अगर ऐसे में मैं एक या दो बोलता हूँ तो ये दोनों आंसर ही करेक्ट होंगे।
में।
और इसी को हम लोग प्रिंसिपल ऑफ कन्वर्जेशन बोलते हैं। कुछ चीज़ें अपने तक रखना एग्जैक्टली झूठ जैसा नहीं होता है।
वो जोकर बोलता है अफसोस की बात, तुम तो वाकई में काफ़ी चालाक हो, लेकिन आफ्टर ऑल तुम दोनों को एक दूसरे को जज करना है। और फिर वो यहाँ पर चेल्सा को आँख वाला कार्ड गायब कर कर उसको उसका विजन वापस कर देता है और चेसला कहते हो मेरे को सब नज़र आ रहा आ रहा है। वो उसके सामने दो कार्ड्स करता है और उसे बताता है, ब्यूटीफुल लेडी,
तुम्हारे साथी के पास तो काफ़ी तरकीबें हैं, ये वो छोटे छोटे सीक्रेट्स और बातें हैं जो उसने तुमसे तब छुपाई थी जब तुम अंधी थी, तो क्या ऐसे में तुम उसे पास करती हो?
यहाँ पर वो जोकर उस फॉग क्लॉक और उस चाकू के साथ जो लेटर मिला था उसके बारे में कार्ड के थ्रू चेल्सा को बता देता है। जिशवान सोच रहा होता है मैंने ऐसा इसलिए करा क्योंकि तुम्हारा एकदम सिंगल माइंडेड नेचर है, इसलिए मैं तुमसे ये नहीं कहना चाहता था। जिशवान उसके पास आता है और कह रहा होता है उस समय तुम देख नहीं सकती थी और कई सारे डिफअप से इन्फेक्टेड थी और यहाँ पर अपना कॉन्ट्रैक्ट भी फेल है, तो वो कहती है तुमको और ज़्यादा कहने की कोई ज़रूरत नहीं है, हमारी प्रायोरिटी पहले यहाँ से निकलना है। वो जोकर के पास आती है और कह रही होती है यह एम्प्रेस को जज करती है, इसने कोई झूठ नहीं बोला है, इसलिए इस लेवल को क्लियर करो। वो जोकर बोलता है ठीक है तुमको असिस्ट करके मेरे को खुशी हो गई, चलो पहले मैं तुम्हारे लिए तुम्हारे डिबफ्स को रिमूव कर देता हूँ। और वो चुटकी बजा के बाकी के डिबफ्स को उससे रिमूव कर देता है और कार्ड को फेंकते हुए कहता है बधाई हो, तुम दोनों ने इस लेवल को क्लियर कर लिया है। और वो उन दोनों के सामने तीन दरवाजे रखता है और कह रहा होता है यहाँ पर बस एक ही ट्रू डोर ऑफ लाइफ है और वो कौन सा है ये तुम्हारी बुद्धि के ऊपर डिपेंड करता है। चेल्सा यहाँ पर अपने पावर का यूज़ करते हुए सेंस करती है और कह रही होती है मेरे को कुछ भी सेंस नहीं हो रहा है वहाँ से। जिशवान कहता है ये सारे दरवाजे एक जैसे दिखाई दे रहे हैं, शायद असली खतरा उनमें से एक के अंदर हो सकता है। चेल्सा कहती है चलो अपन दोनों एक एक दरवाजे को चुनते हैं और जो अच्छा होगा वो जीत जाएगा। वो कह रहा होता है चेल्सा साहब रुको तो, लेकिन चेल्सा उसकी नहीं सुनती, वो एक दरवाजे के अंदर चली जाती है। ये देखकर जिशवान सोचता है ये वाकई में काफ़ी इंप्रेसिव है, उसने बिना किसी फोर्स का यूज़ करे किसी को हरा दिया। हम पहले लेवल के शुरुआत में ही जाल में फंस गए थे, डिज़ाइनर ने यह कैलकुलेट कर लिया था कि परेशानी से बचने के लिए मैं चीज़ें छुपाऊंगा और अब यही वाकई में चेल्सा का माइंडफील्ड बन गया है। हम वाकई में पार्टनर्स के तौर पर एक दूसरे को अच्छी तरह से नहीं समझते हैं। और जीचवान भी यहाँ पर एक दरवाज़ा चुन के उसके अंदर चला जाता है और फिर इसके बाद अपन को चेल्सा का सीन दिखाया जाता है जो कि चलते हुए जा रहा होता है और कोई कह रहा होता है मैंने पहले ही कहा था तुम बस खुद के ऊपर ही भरोसा कर सकते हो, और झूठ बोलने का मतलब है कि उसे तुम पर भरोसा नहीं है, लेकिन दूसरी तरफ तुमने वाकई में उसके ऊपर भरोसा करा। कोई भी तुमको समझ नहीं सकता, कोई भी नहीं जानता कि तुम वास्तव में कौन हो, तुम बस एक टेरिफाइंग डीमन हो जिसका दूसरे डीमनों ने शोषण करा है। चेसला कहती है अब बकवास करना बंद भी करो, बस चिल्लाने से तुम इस एम्प्रेस के प्रोग्रेस को डिस्टर्ब नहीं कर पाओगे। कि तभी पीछे से चेसला के ऊपर अटैक हो जाता है। चेसला फटाक से पीछे घूमते हुए उन वायरों को काट देती है और कह रही होती है अरे ये कि तभी जीचुआन का वो मौत वाला मोस्टर भी यहाँ पर आ जाता है और चेसला के ऊपर अटैक करता है, लेकिन चेसला उसको भी बीच में से काट देती है और कह रही होती है ये सेम एबिलिटी फिर से लगता है कि इस टेस्ट का डिजाइनर वाकई में जानता है कि मेरे को गुस्सा कैसे दिलाना है। जीचुआन की कॉपी उससे कह रहा होता है इतना ज़्यादा इम्पेशेंट मत हो, शायद अभी तुम्हारा पार्टनर भी बिल्कुल सेम यही सोच रहा होगा। और हमें जीचवान का सीन दिखाया जाता है, उसके सामने भी चेसला की कॉपी आ गई होती है और दोनों साथ में कह रहे होते हैं तुम्हारा स्वागत है थर्ड लेवल में माय सोलमेट। और फिर इसके बाद अपन को सेडबर्ग अलायंस हेडक्वार्टर का सीन दिखाया जाता है। मिसलू प्रेसिडेंट को सारी रिपोर्ट सबमिट करती है जो कुछ भी ड्रोन सिटी के अंदर हुआ, और वो यहाँ पर जीचवान को रिकमेंड कर रही होती है। और मुझे उम्मीद है कि उसके अंदर इतना पोटेंशियल है कि वो ऑफिशियली तौर पर हमारी हेवनली अर्थ को ज्वाइन कर सकता है। और वो देखते हैं उस कार्ड पे और कह रहा होता है अच्छा जीचवान। प्रेसिडेंट कहता है उस बच्चे ने एस्पर मैनेजमेंट सेंटर की आड़ में पर्दे के पीछे छुपकर बहुत कुछ किया है, क्या हम सचमुच उस पर भरोसा कर सकते हैं? और इस बंदे का नाम लू विंग टियान है। मिस लू कहती है फिलहाल हमारे लिए काम करने पर उसका फ़ायदा है और वो इतना बेवकूफ़ नहीं है कि कुछ छोटे मोटे लाभ के लिए पार्टनरशिप का मौका गंवा दे, और अगर आप लोग उसका सही इस्तेमाल करें तो मुझे यकीन है कि वो हमारे लिए सबसे तेज़ हथियार बन जाएगा। प्रेसिडेंट कहता है अच्छा ऐसा क्या, तो फिर उसके डीमन के बारे में क्या? मैंने सुना है कि वो ड्रोन सिटी में आउट ऑफ कंट्रोल हो गई थी पहले। मिस यू कहती है इस चीज़ को ठीक करने के लिए मैंने उसको हेन्यू के पास भेज दिया है, वो हेन्यू के पास ट्रेनिंग कर रहा है। बॉन्ड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट को मास्टर करने के बाद ऐसा नहीं होगा। उसके बाद सुनने के बाद प्रेसिडेंट हल्का सा स्माइल करना शुरू कर देता है और कह रहा होता है चलो देखते हैं आगे क्या होता है। इसके बाद अपन को चेसला का सीन दिखाया जाता है। चेसला की कॉपी के साथ यहाँ पर जीचवान लड़ रहा होता है, वो पत्थरों के पीछे छुपा हुआ रहता है और सोच रहा होता है इस स्टेज को पार करने के लिए मेरे को चेसला की कॉपी को हराना होगा, लेकिन यहाँ पर मेरी पावर सप्रेस है, लेकिन मुझे मैच से कुछ इन टाइम मिले हुए थे और अब मेरे को यहाँ पे समझ में आ रहा है कि ये सारी चीज़ें वाकई में पूरा एक सेटअप थी। और फिर साथ ही वो उन्हीं टाइम को निकाल लेता है, वो चौका जो उसे मिला था वो उसको पहन लेता है और अपने हाथ में वही खंजर पकड़ा हुआ रहता है और कह रहा होता है मुझे सब कुछ यहाँ पर अपना लगाना होगा कि तभी पीछे के पत्थर टूट जाते हैं। चेसला आ जाती है और हंसते हुए कह रही होती है मैंने तुमको ढूंढ लिया, और साथ ही अपनी चेन को उसके आर पार कर देती है। जिचुआन अपने शोके का इस्तेमाल करता है और वहाँ से गायब हो जाता है। वो कहती है ये क्या क्या तुम भागने की कोशिश कर रहे हो कि तभी जिचुआन उसके पीछे आ जाता है और कह रहा होता है आखिर भागने के बारे में कौन ही बात कर रहा है, और वो अपने छोटे से डेगर को चेसला की पीठ पे धंसा देता है और कह रहा होता है जैसे कि मैंने प्लान करा था, तुमने सोचा था ना कि मैं अपनी लिमिट पर हूँ, लेकिन मैं इसी मोमेंट का इंतज़ार कर रहा था, मैं जीत गया। और चेसला की कॉपी वहाँ से गायब हो जाती है। तभी पीछे की दीवार पर एक दरार पड़ती है। जिचुआन देखता है वहाँ से चेसला आती है, असली वाली चेसला, और वो कह रही होती है मैंने सोचा था कि मेरे को तुमको फ्लोर से उठा के ले जाना होगा, मैंने ये कभी भी नहीं सोचा था कि तुम एक्चुअली उस कॉपी को हरा दोगे। जिचुआन कहता है I guess मैं बस लकी था, और तुम्हारे बारे में क्या, तुम्हें भी तो थोड़ी चोट लगी है। चेल्सा कहती है अपनी बकवास बंद करो, तुम भी कुछ ज़्यादा बेटर कंडीशन में नहीं हो। और वो जिचुआन की तरफ देखकर जिचुआन की कॉपी को याद कर रही होती है और सोच रही होती है मुझे एक ओपनिंग ढूंढने में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, ये आदमी बहुत ज़्यादा सतर्क रहता है कि तभी ये जगह टूटने लगती है। चेल्सा कहती है जिचुआन ये स्पेस तो कोलैब हो रही है कि तभी यहाँ पर वो बूढ़ा माशा पर हो जाता है और कह रहा होता है हो माय, और कह रहा होता है लगता है कि तुम दोनों काफ़ी अच्छे से जानते हो कि केओस कैसे फैलाई जाती है। हमारी लवली सोल स्पेस को इतनी बुरी तरह से डैमेज कर दिया है कि सोल डीमन भी इसे साथ में होल्ड करके नहीं रख सकता। और फिर साथ ही वो यहाँ पर अपनी पावर को यूज़ करते हुए कोलेब रोक देता है। और ये देखकर जीचुआन थोड़ा हैरान हो जाता है और सोच रहा होता है क्या ये हेन्यू नहीं करा। वो उनको बधाई देता है सोल मेज को क्रॉस करने के लिए और उनसे पूछ रहा होता है कि तुमने कॉन्ट्रैक्ट को बॉन्ड करने के लिए पहली रिक्वायरमेंट को डिस्कवर कर लिया। वो दोनों साथ में कहते हैं ट्रस्ट ईच अदर। यह सुन के वो कहता है एकदम सही, ऐसा लगता है कि अब अपन अगले स्टेज पर जा सकते हैं। वो जोकर कहता है डिमोनिक एनर्जी के इस भंवर में टेन मिनट तक जिंदा रहो और फिर तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट बॉन्ड फॉर्म्ड हो जाएगा। बूढ़ा आदमी कहता है कि तुम इसे आजमाने के लिए तैयार हो। जीचुआन कह रहा होता है हम यहाँ पर इसी के लिए तो आए थे। और वो बूढ़ा आदमी कहता है तो ठीक है चलो देखते हैं कि तुम किस चीज़ से बने हो। और फिर वो उनके ऊपर अटैक कर देते हैं और देख के कह रहा होता है वह लगता है कि मेरे को फिर से थोड़ा इंतज़ार करना होगा कि तभी साइड से चेसला की वो छोटी सांप वाली बॉडी गुजरती है, नीचे गिर जाती है। वो उसकी तरफ देखता है और कह रहा होता है लगता है कि ये दोनों ऑलरेडी फेल्ड हो गए कि तभी वो सामने की तरफ देखता है और कह रहा होता है वेल ऑफ कोर्स। यहाँ पर चेसला और जीचुआन आपस में मर्ज हो गए होते हैं। ये देखकर वो अपने मुँह से सिगरेट निकाल देता है और कह रहा होता है आजकल के ये बच्चे ऐसे लगता है कि इस बूढ़े को तुमको एक सबक सिखाना ही पड़ेगा। जीचुआन उसके सामने खड़ा हुआ रहता है। वो बूढ़ा सोचता है इतने इंटेंस मेंटल एनर्जी क्या इस ब्रेड ने वाकई में उसके डीमन की सारी डिमोनिक एनर्जी को ऑब्जर्व कर लिया है। जीचुआन आगे बढ़कर उसके ऊपर अटैक करता है लेकिन वो उसका अटैक को ब्लॉक कर लेता है और साथ ही उसके पेट में एक जोर का मुक्का मारता है। जीचुआन पीछे हट जाता है और अपने साथ को निकाल कर उसके ऊपर आइस से अटैक करता है, लेकिन वो यहाँ पर अपने हाथ से किसी मूव का इस्तेमाल करते हुए उसकी आइस को तोड़ डालता है और कह रहा होता है मुझे नहीं पता कि मुझे तुमको एक जीनियस बुलाना चाहिए या फिर मॉन्स्टर। ऐसा लगता है कि इस बूढ़े आदमी को अपने पैरों को थोड़ा और स्ट्रेच करना होगा। और फिर इसके बाद हमें उसे चश्मे वाले का सीन दिखाया जाता है जो कि कह रहा होता है हमें अभी तक अपने मास्टर से कोई भी संदेश नहीं मिला है। सिस्टर में ही तुम जीचुआन के लिए भविष्यवाणी क्यों नहीं करती? वो कहती है ज़रूर, और वो यहाँ पर अपने स्टिक के जरिए उसकी भविष्यवाणी करती है। शायद और एक स्टिक को देखते हुए बोल रही होती है। हालांकि मछली एक शांत नीले तालाब में तैर रही है लेकिन मछली हर तरफ से बंद हो रहे जाल के बारे में बेखबर है। वो चश्मे वाला कहता है ये तो एक भयानक ड्रॉ है, ऐसा लगता है कि मास्टर उसे एक असली सबक देंगे। मैं ये कहती है या फिर शायद मास्टर को इतना टाइम इसलिए लग रहा है क्योंकि ये नौ सीखे हमारी सोच से कहीं ज़्यादा टफर निकले। चश्मे वाला कहता है वैसे भी वो सोल मैच तो बस एप्टाइजर थी, मास्टर की true power bone crushing martial art है जो कि वाकई में काफ़ी टेरिफाइंग चीज़ है। और फिर इसके बाद हमें मास्टर का सीन दिखाया जाता है जो कि अपने हाथ को घुसा बना के उसके पेट में दे मारता है। जिसवान को काफ़ी दर्द हो रहा होता है और साथ ही दिक्कतें भी। वो यहाँ पर चेल्सा की पावर का यूज़ करते हुए जंजीरें निकालने लगता है और अपने दोनों हाथों से मास्टर को पकड़ लेता है और अपनी जंजीर से उसके ऊपर अटैक करवाता है। मास्टर कहता है not bad, लेके तुम अभी भी, और वो उसके कंधे के ऊपर हाथ रखते हुए हवा में खड़ा हो जाता है और उसके जंजीर से बच जाता है और उसे कह रहा होता है तुम तो बस अभी भी एक ग्रीन हॉर्न हो। और फिर साथ ही वो यहाँ पर जिचुआन के नीचे अपनी फॉर्मेशन को भी एक्टिवेट कर देता है। जिचुआन ये देखकर थोड़ा घबरा जाता है और साथ ही उसको झटके लगते हैं जोरदार, वो तो दूर हो जाता है और कह रहा होता है ये आजकल के बच्चे भी, और पीछे मुड़ते हुए कहता है हो डियर, ऐसा लगता है कि अब मुझे इन्हें किसी और टाइम सबक सिखाना होगा।
ये नया है, वो बहुत ही ट्रस्टवर्दी है, लेकिन फिर भी वो अभी भी डीमन और कॉन्ट्रैक्टर के तौर पर बंधे हुए हैं। मुझे डर है कि ये कॉन्ट्रैक्ट का बॉन्ड शायद कामयाब नहीं रहेगा। और फिर इसके बाद हमें हेल का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पर कोई डीमन उस एक आंख वाले डीमन से कह रहा होता है, मोर्डरे की पावर अभी भी पूरी तरह से रिकवर नहीं हुई है, क्या तुमको इनफ सेक्रीफाइसेस नहीं मिल पाए थे? और वो कहता है इसमें आपको ये सबऑर्डिनेट फेल रहा, प्लीज़ मुझे पनिश कीजिए मास्टर। वो मास्टर कहती है तुमने सदियों तक मेरी सेवा करी है, और वो उसको अपने सामने झुका देती है और उसे कह रही होती है मैंने सुना कि तुमने चेसला को देखा, मुझे बताओ वो कैसी है। वो बोलता है हाँ मैंने उसे देखा था, उसने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है एक कमज़ोर इंसान के साथ। पहले उसके पास जितनी पावर थी अभी उसके पास उतनी पावर नहीं है, मुश्किल से दसवां हिस्सा होगा उसका। और वो कहती है अच्छा क्या वाकई में मैं ड्रोन सिटी में तुम्हारे फेलियर को नज़रअंदाज कर दूंगी, इस समय दोबारा से मुझे डिसअपॉइंट मत करना, मैं तुमको एक और चांस दे रही हूँ। और वो बोलता है आपका बहुत बहुत शुक्रिया मास्टर मेरे ऊपर दया करने के लिए। और मोर्डेक से बोलना कि वो मुझसे मिलने के लिए यहाँ पर आए, अब हमारे प्लान के अगले स्टेप को आगे बढ़ाने का टाइम आ गया है। वो कहता है यस मास्टर। उसकी मास्टर बोल रही होती है चेल्सा जब अपन दोबारा मिलेंगे तो तुम्हारे चेहरे के जो एक्सप्रेशंस होंगे उन्हें देखने के लिए मैं इंतज़ार नहीं कर पा रही हूँ। और बस गाइस आज के एपिसोड के लिए इतना ही है, बाकी के स्टोरी आप लोग नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। जब तक के लिए टू बी कंटिन्यूड।